आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने युवाओं से आह्वान किया है कि वे अपने लिए, अपने राज्य और देश के लिए कुछ लक्ष्य निर्धारित करें ताकि हम आजादी के अमृत काल में भारत को विश्व गुरू बना सकें। श्री ठाकुर आज वर्चुअल रूप से नईदिल्ली से भोपाल में आयोजित यूथ महापंचायत को संबोधित कर रहे थे। श्री ठाकुर ने युवाओं से स्वच्छता, स्वास्थ्य, खेल सहित किसी भी क्षेत्र में आम लोगों की बेहतरी के लिए काम करने की अपील की। देश में स्टार्टअप में युवाओं की भूमिका का जिक्र करते हुए श्री ठाकुर ने कहा कि युवा अंतरिक्ष और रक्षा समेत कई क्षेत्रों में अपने इनोवेशन से देश को आत्मनिर्भर बनाने में अहम भूमिका निभा रहे हैं। देश में वैक्सीन क्रांति पर श्री ठाकुर ने कहा कि युवाओं के प्रयासों से हमने देश में दो वैक्सीन बनाई हैं और अब हमने दो सौ करोड़ से ज्यादा वैक्सीन डोज दी हैं। कार्यक्रम को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी संबोधित किया। श्री चौहान ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा पंद्रह अगस्त से एक लाख भर्तियों के लिए अभियान शुरू किया जाएगा। उन्होंने उद्यम क्रांति योजना का उल्लेख करते हुए युवाओं से इसका लाभ उठाने की भी अपील की। गौरतलब है कि अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद की एक सौ सोलहवीं जन्म जयंती पर उनके बलिदान को याद करते हुए राज्य सरकार द्वारा राज्य स्तर पर पहली बार दो दिवसीय यूथ महापंचायत की जा रही है, जिसमें हर जिले के युवा शामिल होने आए हैं। महापंचायत में मंथन से निकले विचारों को आत्मनिर्भर मध्यप्रदेश के रोडमैप में शामिल किया जाएगा। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज मां भारती के दो महान सपूतों लोकमान्य तिलक और चंद्रशेखर आजाद को नमन किया। एक ट्वीट में श्री मोदी ने कहा कि ये दो महान विभूतियां साहस और राष्ट्रभक्ति का पर्याय बन गई थीं। प्रधानमंत्री ने कुछ वर्ष पहले मन की बात कार्यक्रम के दौरान लोकमान्य तिलक और चंद्रशेखर आजाद के बारे में की गई बातें साझा की। उन्होंने कहा कि बड़े पैमाने पर गणेश उत्सव के आयोजन की शुरुआत लोकमान्य तिलक की स्थायी धरोहर है, जिसने लोगों के बीच सांस्कृतिक चेतना को बढ़ावा दिया है। श्री मोदी ने कहा कि अपनी मुंबई यात्रा के दौरान उन्हें एक बार लोकमान्य सेवा संघ जाने का अवसर मिला, जो लोकमान्य तिलक से संबद्ध रहा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी दोनों विभूतियों के चित्रों पर श्रद्धासुमन अर्पित किए। प्रदेश में अब ग्वालियर, चंबल, बुंदेलखंड और बघेलखंड के इलाकों में भारी बारिश हो रही है। कई जगह नदी नाले उफान पर हैं। नर्मदा, ताप्ती और शिप्रा के बाद अब चंबल नदी भी उफना चुकी है। राजगढ़ जिले के खिलचीपुर में दो मंजिला मकान गिर गया। घटना सुबह चार बजे की है। खंडवा में सुबह ओमकारेश्वर डैम के छह गेट खोल दिए गए। बैकवाटर इलाके में लगातार बारिश के कारण जलस्तर से बढ़ोतरी हो रही है। नर्मदापुरम में भी तवा डैम के पांच गेट को सात फीट खोलकर पानी छोड़ा जा रहा है। रात में सात गेट खुले थे।
सुबह दो गेट बंद कर दिए गए। तवा डैम के गेट खुलने के बाद से इंदिरा सागर डैम का जलस्तर भी बढ़ रहा है। इंदिरा सागर विद्युत परियोजना की टरबाइन से पानी की खपत होने से वाटर लेवल मेंटेन है, लेकिन ओमकारेश्वर बांध में जुलाई के निर्धारित जलस्तर का कोटा पूरा हो चुका है, इसलिए यहां के गेट खोलकर एक हजार क्यूमेक्स पानी छोड़ा जा रहा है। भोपाल में भी भदभदा डैम का गेट खोलकर पानी छोड़ा जा रहा है। शिवपुरी, दतिया, भिंड और श्योपुर में बुधवार गुरुवार रात से बारिश जारी है। कोटा बैराज से छोड़े गए बारह हजार क्यूसेक पानी और बारिश के असर से मुरैना में राजघाट का चंबल का जलस्तर चार मीटर तक बढ़ गया है। श्योपुर में पार्वती और अमराल नदी उफान पर है। मौसम विभाग ने शहडोल, सागर, नर्मदापुरम, भोपाल, चंबल और ग्वालियर संभागों के जिलों में कहीं कहीं भारी वर्षा की चेतावनी दी है। प्रदेश में बीते 24 घंटों के दौरान कोरोना के 219 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 217 मरीज कोरोना संक्रमण से मुक्त हुए हैं। इस बीच कोरोना से बचाव के लिए बूस्टर डोज लगाए जा रहे हैं। शहडोल जिले में 26 जुलाई से दो दिवसीय बूस्टर डोज अभियान चलाया जाएगा। डोज 18 साल से ऊपर के सभी व्यक्तियों को लगाया जाएगा। इसके लिए जिले के सभी ब्लॉकों और नगरीय क्षेत्रों में 300 केन्द्र बनाए गए हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। शिवपुरी में कल शासकीय आईटीआई में एक दिवसीय अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन किया गया। मेले में ऑनलाइन लिंक और ऑफलाइन पंजीयन के माध्यम से लगभग छह सौ तिरसठ आवेदकों ने पंजीयन कराया। फसल बीमा के प्रति किसानों को जागरूक और उन्हें फसलों का बीमा कराने के लिए प्रेरित करने के लिए जबलपुर जिले भर में पब्लिसिटी वैन के माध्यम से एक माह तक प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का व्यापक प्रचार प्रसार किया जा रहा है। बैतूल जिले के सीबीएसई के रिजल्ट में छात्राओं का दबदबा रहा। आरडीपीएस की मैत्री शाह ने बारहवीं में जिले में प्रथम स्थान हासिल किया। शहडोल में सीमेंट से भरा ट्रक चुराने वाले युवक को भीड़ द्वारा पीटे जाने का वीडियो वायरल होने के बाद आधा दर्जन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।